नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार लेकर आए हैं। हर ब्रेकिंग न्यूज आप तक पहुंचाएँगे, जहाँ पर जानेंगे राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर अपडेट आई है। झारखंड में शक्ति परीक्षण, चंपाई सोरेन ने पेश किया विश्वास मत। वहीं दोस्तों अगली अपडेट की ओर बढ़ते हैं। जानेंगे दोस्तों लद्दाख में हुआ है जोरदार प्रदर्शन, क्या कुछ मामला है, पूरी अपडेट आप तक पहुंचाएँगे। वहीं दोस्तों अगर आप लोग भी मानते हैं कि चुनाव बैलेट पेपर से होने चाहिए तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा hashtag we support ballot paper. Jharkhand में शक्ति परीक्षण सफल, चंपाई सोरेन ने हासिल किया विश्वास मत। जी हां दोस्तों, बिग ब्रेकिंग न्यूज। वहीं दोस्तों पूर्व सीएम हेमंत सोरेन भी यहां पे मौजूद रहे। आरोप साबित हुए तो राजनीति छोड़ दूंगा, हेमंत सोरेन बोले हैं। हेमंत सोरेन ने कहा कि मेरे ऊपर गलत आरोप लगाए गए, अगर ये आरोप सच साबित हो गए मैं राजनीति छोड़ दूंगा। विपक्ष साबित करे कि वो जमीन मेरे नाम पर है। हेमंत सोरेन ने कहा कि मैं आंसू नहीं बहाऊंगा, वक्त के लिए बचा कर रखे हैं। इनको घोटाले 2019 से नजर आ रहे हैं। विपक्ष नहीं चाहता कि झारखंड दलित आदिवासी आगे बढ़े। हेमंत सोरेन ने कहा कि मेरी गिरफ्तारी में राजभवन भी शामिल है। दोस्तों चंपाई सोरेन ने बहुमत हासिल किया है, फ्लोर टेस्ट पास कर लिया है। चंपाई सोरेन के फ्लोर टेस्ट में शामिल हुए झारखंड के पूर्व सीएम लगे हेमंत सोरेन जिंदाबाद के नारे। हेमंत सोरेन की याचिका पर हाई कोर्ट ने ईडी से जवाब भी तलब कर दिया है। हेमंत सोरेन ने अपनी गिरफ्तारी के खिलाफ झारखंड हाई कोर्ट में याचिका दायर की, जिस पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने ईडी को 9 फरवरी तक जवाब दायर करने के लिए कहा है। इसके बाद अगली सुनवाई 12 फरवरी को होगी। ब्रेकिंग न्यूज लद्दाख से आ रही है, जो खबर गोदी मीडिया नहीं दिखाएगी। लद्दाख की जनता न्याय के लिए सड़कों पर उतर आई है। जी हां दोस्तों, लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग तेज होती जा रही है। लद्दाख में बंद का असर भी देखने को मिला है। हाथ में बीजेपी का मैनिफेस्टो लिए जनता कह रही है मोदी सरकार और बीजेपी सिर्फ जुमलेबाजी करती है। लद्दाख के लोग पूर्ण राज्य दर्जा मांग कर रहे हैं। अफसोस की खबर तो यह है टीवी ये न्यूज नहीं दिखा रहा क्योंकि उस पर मोदी सरकार का कब्जा जो है। कांग्रेस ने आगे कहा कि लेकिन अन्याय के दिन अब लद गए हैं, अब न्याय होकर रहेगा। ये अपडेट निकल के आई है लद्दाख से दोस्तों। राज्यसभा जाने के लिए संजय सिंह लाए थे कोर्ट से परमिशन पर धनखड़ ने शपथ पे लगा दी रोक। आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह आज राज्यसभा सांसद के तौर पर शपथ नहीं ले सकेंगे। राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने उन्हें शपथ लेने की अनुमति देने से इनकार कर दिया। सभापति का कहना है मामला फिलहाल विशेषाधिकार समिति के पास है। बता दें राज्यसभा जाने के लिए संजय सिंह दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट से खास अनुमति लेकर आए थे, लेकिन अब उन्हें शपथ लेने से रोक दिया गया है।
और इस पूरे मामले को लेकर आम आदमी पार्टी बीजेपी पर हमलावर है। वहीं दूसरी तरफ़ भाजपा ने यूपी की चौहत्तर सीटों पर तय किए उम्मीदवारों के नाम, बची इन छह सीटों पर पीएम मोदी निर्णय लेंगे। लोकसभा चुनाव में भाजपा किसी भी प्रकार की लापरवाही बरतने के मूड में नज़र नहीं आ रही। भाजपा की प्रत्याशी चयन की कार्रवाई अंतिम दौर में है। यूपी की 80 लोकसभा क्षेत्रों में से छह सीटों पर प्रत्याशी चयन का निर्णय पीएम मोदी की हरी झंडी के बाद होगा। इन सीटों पर फैसला लेंगे प्रधानमंत्री मोदी। सूत्रों के मुताबिक मथुरा की सांसद हेमा मालिनी, बरेली से संतोष गंगवार, सुल्तानपुर से मेनका गांधी, गाजियाबाद से सांसद केंद्रीय राज्य मंत्री वीके सिंह, पीलीभीत से वरुण गांधी और कानपुर नगर से सांसद सत्यदेव पचौरी की सीट पर फैसला पीएम मोदी के स्तर से होगा। इनमें से संतोष गंगवार, सत्यदेव पचौरी, हेमा मालिनी की उम्र करीब पचहत्तर वर्ष के दायरे में है। वहीं प्रदेश भाजपा के नेता मेनका गांधी और वरुण गांधी को टिकट देने के पक्ष में नहीं है और सुल्तानपुर पीलीभीत सीट के लिए नए प्रत्याशियों की तलाश भी बीजेपी ने तेज कर दी है। कुल मिलाकर जो अपडेट आ रही है उसके अनुसार 40 फ़ीसदी सांसदों के टिकट यहाँ पे काटने की तैयारी में बीजेपी है। दोस्तों, ये अपडेट निकल के आई है। बात करते हैं भारत जोड़ो न्याय यात्रा की। रांची पहुँची राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा। झारखंड की राजधानी रांची पहुँच गई है यात्रा, जहाँ पर दोस्तों जेएमएम कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जोरदार तरीके से यात्रा का स्वागत किया। राहुल गांधी को आम जन समर्थन जो मिल रहा है, उससे बीजेपी झारखंड में काफ़ी घबराई नज़र आ रही है। जन सैलाब उमड़ रहा है राहुल की यात्रा में शामिल होने के लिए, राहुल गांधी को देखने और सुनने के लिए। मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी का बड़ा बयान, कांग्रेस मध्य प्रदेश में पंद्रह से अधिक लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करेगी। जी हाँ दोस्तों, जीतू पटवारी ने मोहन यादव सरकार को निशाने पे लिया और कहा कि सरकार अपने किए हुए वादों को पूरा करने में विफल रही है। इसी के साथ अगली अपडेट आ रही है। संजय राउत का प्रधानमंत्री पर जोरदार हमला, देश की पूरी लूट गुजरात में जा रही है। शिवसेना यूबीटी सांसद संजय राउत ने कहा कि प्रधानमंत्री बार बार महाराष्ट्र की यात्रा कर रहे हैं, लगभग पूरी मुंबई लूट ली गई है, पूरा लूट गुजरात जा रही है, केवल महाराष्ट्र से ही नहीं पूरे देश से लूट कर जो कुछ भी मिल सकता है वो पूरा एक राज्य में जा रहा है। अगर प्रधानमंत्री बोलते हैं कि मैं महाराष्ट्र में आ रहा हूं तो लोग डर जाते हैं। संजय राउत ने दोस्तों जोरदार तरीके से बीजेपी को निशाने पे लिया है। दूसरी तरफ़ चंडीगढ़ मेयर चुनाव में धांधली के खिलाफ आम आदमी पार्टी ने किया है भूख हड़ताल का ऐलान, कार्रवाई होने तक जारी रहेगा आंदोलन। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में धांधली हुई थी, उस पर आज तो सीजीआई की अध्यक्षता वाली बेंच सुनवाई करने वाली है। हाई कोर्ट ने सुनवाई से इनकार किया था, चुनाव रद्द करने से मना कर दिया था।
आम आदमी पार्टी अब अपने स्तर से भी इस पूरे मामले पे बीजेपी को घेरने की पूरी कोशिश में है। आप नेताओं ने सेक्टर 17 में नगर निगम कार्यालय के सामने भूख हड़ताल करने की घोषणा की है। पार्टी ने कहा कि यह अनशन तब तक जारी रहेगा जब तक आरोपी पीठासीन अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती और बीजेपी के फर्जी मेयर को नहीं हटाया जाता। झारखंड के रांची पहुँचते ही न्याय यात्रा में राहुल गांधी बोले, आदिवासी भाइयों के जल, जंगल, ज़मीन की रक्षा करती है कांग्रेस, करती रहेगी। बीजेपी पर साधा है निशाना। आपको दोस्तों बताते चले, राहुल गांधी ने यहाँ पर सीधे तौर पर कहा कि दो से तीन अरब पतियों को सारी संपत्ति पकड़ाई जा रही है, जिस पे झारखंड की जनता का हक है और ये सब मोदी सरकार कर रही है। राहुल ने कहा कि आदिवासी भाइयों के जल, ज़मीन, जंगल की रक्षा कांग्रेस पार्टी करती है, करती रहेगी। हम आपके साथ खड़े हैं। बिहार में बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम देखने को मिल सकता है। तेजस्वी यादव फ्लोर टेस्ट में कर सकते हैं खेला, पलट सकती है बाजी। फ्लोर टेस्ट से पहले बिहार में सियासत गर्मा गई है। कांग्रेस ने रणनीति के तहत अपने सभी 16 विधायक तेलंगाना के राजधानी हैदराबाद पहुँचा दिए। बिहार में फ्लोर टेस्ट से पहले अपने विधायकों को खरीद फरोख्त से बचाने के लिए कांग्रेस ने ये कदम उठाया है। कांग्रेस पार्टी को डर है यहाँ पे बीजेपी विधायकों की खरीद फरोख्त कर सकती है, इसीलिए दोस्तों खेला करने की तैयारी कर ली है तेजस्वी यादव ने। उन्होंने पहले ही संकेत दे दिया था, बिहार में बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम देखने को मिलने वाला है। आज की हर एक बड़ी खबर दोस्तों आप तक पहुंचाई है। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक एक शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।